NewsClick में आपका स्वागत है। हम एक ऐसे मुद्दे पर आज बात कर रहे हैं जिसके बारे में बहुत ज़रूरी है कि हिंदुस्तान में हम चर्चा करें। लगभग पाँच साल पहले एक ऐसे शख्स की हत्या की गई थी, डॉक्टर नरेंद्र दाभोलकर, जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी भर लोगों में वैज्ञानिक सोच फैलाने का काम किया। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी आप अभी भी हिंदुस्तान में हैं जो विज्ञान को लोगों तक पहुंचने नहीं देना चाहते और लोगों को अंधविश्वास में ही रखना चाहते हैं। उनकी एक मंशा ये है कि लोग जानकारी ना प्राप्त करें, वैज्ञानिक सोच ना प्राप्त करें, ताकि जो लोग उनको कई सदियों से उनका शोषण करते रहे हैं वो करते रहें। इन्हीं इसी संदर्भ में हम आज बात करेंगे डॉक्टर अविनाश पाटिल से। अविनाश जी, आपका स्वागत है। डॉक्टर अविनाश पाटिल जो हैं वो अंधश्रद्धा उन्मूलन समिति जो है, मांस करके महाराष्ट्र अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति, उसके प्रेसिडेंट हैं। और मांस वो संगठन है जो डॉक्टर दाभोलकर ने उन, उसकी शुरुआत की थी, लगभग तीस साल होने जा रहे हैं। तो डॉक्टर पाटिल, सबसे पहले तो हम आपसे पूछना चाहते हैं कि पाँच साल हो गए इस हत्या की और अभी भी जो हम लोगों को जानकारी है कि इसके तय तक हम पहुंच नहीं पाए हैं, कोई सरकार या पुलिस पहुंच नहीं पाए हैं। आप इसके बारे में थोड़ा बताएंगे।
कुछ तथ्य उसके जो दाभोलकर की हत्या हुई और उसके बाद कॉमरेड गोविंद पानसरे जी की उसी तरीके से हत्या हुई थी और उसके बाद कर्नाटक में professor doctor M M Kalburgi ji और गौरी Lankesh जी की भी हत्या हुई थी। इन चारों
तो ये सभी लोग आप बता रहे हैं जो एक ही तरह के सोच को फैलाने की कोशिश करें।
जी हाँ जी के जो जो आ, मुक्त विचार करने के, सवाल खड़े करने के, चिकित्सा करने के बारे में काफ़ी लोगों में संवाद करते आ रहे, लिखते आ रहे हैं और उसके लिए दाभोलकर जैसे लोगों ने तो संगठित रूप से एक काम पिछले तीस साल पहले महाराष्ट्र में शुरू किया, अंध महाराष्ट्र अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति नाम से। डॉक्टर दाभोलकर जो बात करते थे उससे लोगों में सवाल खड़े करने की, चिकित्सा करने की और ज़्यादातर भगवान के नाम पे या धर्म के नाम पे जो भी लोगों को फंसाया जाता है, गुमराह किया जाता है, उस उनका शोषण किया जाता है, उसके बारे में लोगों को जागरूक करना और अपने सवाल हल, ज़िंदगी के सवाल हल करने के लिए अपने बलबूते पे, अपनी सोच के ऊपर, अपनी क्षमता से हम कोशिश करें, इसके बारे में वो लोगों से बात करते थे। और ये बात करने वाले लोगों की एक काफ़ी संख्या संगठन के द्वारा उन्होंने महाराष्ट्र में खड़ी की थी। और डॉक्टर दाभोलकर का जो जी हत्या हुई है, जिसे हम मर्डर ही कह सकते हैं, वो सूझ सूझी बूझी ऐसी कृति है कि जिन लोगों को विचारों का प्रतिवाद विचारों से नहीं कर सकते, ऐसे जो भी कर्मठ लोग हैं धर्म के नाम पे काम करने वाले, रिलीजियस दावे करने वाले, तो उनके द्वारा विचारों का प्रतिवाद नहीं करने की वजह से उन्होंने मार डालने की मोडस ऑपरेंडी इस्तेमाल की दाभोलकर के बारे में। और वही मोडस ऑपरेंडी Pansare, Kalburgi और गौरी Lankesh में भी के मर्डर केस में भी दिखाई दे रही है। ये अभी दुनिया को मालूम हो चुका है। और दाभोलकर और Pansare के केस में जो चार्जशीट दाखिल हुई, दाखिल हो चुकी है, एफआईआर से लेके चार्जशीट तक जो प्रोसेस हुई है, उसमें सीबीआई दाभोलकर मर्डर केस में इन्वेस्टिगेट कर रहा है और कॉमरेड गोविंद Pansare के केस में महाराष्ट्र पुलिस की एसआईटी इन्वेस्टिगेट कर रही है। और दोनों के मर्डर केस में चार्जशीट में ये आ चुका है रिकॉर्ड पे गवर्नमेंट की तरफ से ही कि ये हत्या करने वाले लोग सनातन संस्था से जुड़े हुए हैं, उनके साधक हैं। उनके साधकों ने हिंदू जनजागरण समिति के सदस्यों ने मिलके ये कॉन्स्पिरेसी प्लान की है और उसके तहत ये दाभोलकर का, Pansare जी का और उसके बाद Kalburgi और गौरी Lankesh का मर्डर हो चुका है।
जबकि जैसे आप लोगों का काम है या दूसरे आप जैसे संगठनों का काम है, आपका काम धर्म के खिलाफ नहीं है, आपके काम धर्म का गलत इस्तेमाल के खिलाफ है।
बिल्कुल नहीं। जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। हम तो धर्म के खिलाफ है ही नहीं। हम ऐसा मानते हैं कि धर्म का जो मायना है, जो आ, उसकी ज़रूरत है लोगों को, वो शायद समाज को और व्यक्ति को अधिक नीतिमान, रिलेवेंट करे और नैतिक, मॉरली जीने के लिए तैयार करे। और हम उससे उससे हमारी मतभेद हो सकता है, लेकिन हमारा विरोध नहीं है धर्म को मानने में या फिर कोई उपासना करने में।
लेकिन आपको क्यों लगता है कि ये जैसे संगठन हैं जो इस हत्या के पीछे हैं, वो आप लोगों को एक थ्रेट के रूप से क्यों देखते हैं?
हाँ बिल्कुल सही, आ, बहुत अच्छी अच्छा सवाल है और इसी बारे में लोगों को सोचना चाहिए, क्योंकि ये जो संगठन काम करते हैं उनकी सोच ऐसी है कि वो कहते हैं कि हमारे धर्म के नाम से जो भी चलता आ रहा है, परंपरा है, संस्कृति जो है, उसमें धर्म में, धर्म ग्रंथों में जो लिखा है या फिर हमारे पूर्वजों ने जो भी बातें कही है, वही आज भी हमें फॉलो करनी चाहिए, उसको सवाल नहीं खड़े करनी चाहिए, चिकित्सा नहीं करनी चाहिए। तो हम, हमारी अखिल मानव जात तो कहती है कि काल के हिसाब से वो हर एक बात को टटोलना चाहिए, उसकी चिकित्सा होनी चाहिए।
मतलब वो बदलाव नहीं चाहते, वही रूढ़िवादी जो बातें हैं वही बरकरार रहे, वही उनकी मंशा।
जी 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 जी, रूढ़िवादी, जी हाँ, जी, पर परंपरा को कायम रखना चाहते हैं और हमारे जैसे लोग जो आधुनिकता का विचार, आज के दुनिया में जो भी सोच चल रही है, साइंस में, टेक्नोलॉजी में जो बदलाव आ रहे वो हम एक्सेप्ट करें हमारी ज़िंदगी में, इसके लिए हम लोगों से बात करते हैं और ये उनको रास नहीं आता। उससे उनको लगता है कि हमारे धर्म के ऊपर ये हमला है, ऐसा वो मानते हैं या फिर ऐसा प्रचार प्रसार करते हैं आम आदमियों में, और इसीलिए फिर ये हमारे धर्म के विरोधक है, ये धर्मद्रोही है, इस तरीके के हमारे ऊपर वो आंछन लगा के फिर हमारे ख़त्म करने की कोशिश करते हैं।
तो आपके कार्यक्रम जो रहते हैं और डॉक्टर दाभोलकर की हत्या के बाद भी आप उसको बरकरार रखे हैं आप लोग।
जी हाँ।
तो जैसे एक कार्यक्रम है मिरेकल्स के बारे में, हाँ, कि उसका पर्दाफाश आप करते हैं, उसके बारे में थोड़ा बताएं।
हाँ। जी हाँ। जी हाँ, डॉक्टर दाभोलकर थे तो उन्होंने भी कई ऐसे चमत्कारों के पीछे का विज्ञान और क्या उसके बा-, बारे में पर्दाफाश करने की कोशिश की थी। कई बाबा बुआओं को, मांत्रिकों को, तांत्रिकों को एक्सपोज किया था। तो पिछले पाँच सालों में डॉक्टर दाभोलकर की हत्या 20 अगस्त 2013 को हुई, उसके बाद हमने महाराष्ट्र में और महाराष्ट्र के बाहर भी ऐसे कई तांत्रिक बाबाओं के चमत्कारों के दावे जो होते हैं उसको चैलेंज किया है। हमारा 21 लाख रुपए का इसके बारे में प्राइज़ रखा हुआ है, हमने लोगों से पैसा जमा करके वो डिपॉजिट में रखा है और हम ये चैलेंज करते हैं कि जो भी चमत्कार का दावा करेगा वो प्रूव करे और वो कंट्रोल सिचुएशन वो प्रूव करे, 2-3 बार हो अगर उसने प्रूव किया एक कमेटी के सामने तो 21 लाख रुपए देने के लिए तैयार है।
तो ये 21 लाख रुपए लेने के लिए नहीं आए कोई?
नहीं, अभी तक तो कोई 30 साल में कोई आया नहीं जिसने।
कोई कोई नहीं। तो कोई उदाहरण दे कि जिस किस तरह के चमत्कार किए जाते हैं और उसके पीछे आ, क्या तत्व क्या होता है?
जी। जी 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 बिल, बिल देखिए, जैसे अभी पानी से दिया जलाने का चमत्कार शिरडी के साईं बाबा के नाम से काफ़ी मशहूर है। अभी अभी पिछले पंद्रह दिन पहले ही साईं बाबा के यहाँ पर शिरडी में जो भी चमत्कार की चर्चा हुई, तो उस पार्श्वभूमि पर हमारे लोगों ने चमत्कार किस तरीके से ये हो सकता है पानी का दिया जलाने का, इसका प्रेजेंटेशन किया कि जिस तरीके के केमिकल्स इस्तेमाल करके भी पानी का दिया जलाया जा सकता है और उसके पीछे क्या साइंस है, क्या केमिस्ट्री है, ये भी हम बताते हैं। या फिर जी बिल्कुल बिल, जी, पानी का दिया जलाने के लिए आ, जो भी दिया दिया जो रहता है इसमें बाती नहीं इस्तेमाल करते या फिर रॉकेल या इन्फ्लेमेबल कुछ भी लिक्विड इस्तेमाल नहीं करते, माचिस भी नहीं इस्तेमाल करते, फिर भी वो पानी का दिया, क्योंकि पानी जिस दिए में डालते उसमें पहले से है ट्रिक से कैल्शियम कार्बोनेट जिसे कारपेट के हाथ जिसके जिसके द्वारा गैस तैयार किया जाता है एसिटियन नाम का, जो ज्वलनशील है, वो कार्बेट डाला जाता है, उसका छोटा सा टुकड़ा उसके ऊपर पानी डालने के बाद जो केमिकल प्रोसेस होती है उससे एसिटिलीन नाम का गैस तैयार होता है।
तो बताइए थोड़े से दर्शकों को कि क्या साइंस है क्या? मतलब आपका ये कहना है कि आ, कोई भी अपने घर में अगर ये कार्बेट ले ले और उसमें पानी डाल दे, उसमें बाबा की ज़रूरत नहीं है, चमत्कार की ज़रूरत नहीं।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बाबा की ज़रूरत नहीं, उसकी कोई दैवी शक्ति की भी ज़रूरत नहीं है, वो कोई आम आदमी भी कर सकता है, क्योंकि ये इसके पीछे कोई चमत्कार नहीं, ये साइंटिफिक चमत्कार हम उस बातों को कहते हैं जिसका साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन आम हम नहीं कर सके। और नेचर में, निसर्ग में मुझे लगता है कि ऐसे कई बातें हैं आज भी कि जो हमें आज मालूम नहीं, लेकिन वो किस तरीके से मालूम हो इसकी सोच हमें मालूम हो चुकी है, जिसे हम साइंटिफिक टेम्पर कहते हैं।
महाराष्ट्र में दो आ, कानून लाने में आप लोगों का काफ़ी बड़ा आपका हाथ रहा। एक तो आ, जो सुपरस्टिशन के खिलाफ एंटी सुपरस्टिशन एक एक्ट लाया गया और दूसरा जो जाति पंचायत के खिलाफ, थोड़ा सा उसके बारे में बताएँ।
जी हाँ। जी हाँ, महाराष्ट्र में अन्धविश्वास उन्मूलन के काम के बारे में हमने 1995 में एक मैनिफेस्टो डिक्लेयर किया था और उसमें उस समय डिमांड की थी 90 में कि एक कानून महाराष्ट्र में होना चाहिए अंधविश्वास के खिलाफ, क्योंकि लोगों को काफ़ी हद तक एक्सप्लॉइट किया जाता है और केवल अवेयरनेस से ये बातें रुकेगी नहीं, तो उसके लिए इन्फोर्समेंट भी चाहिए कानून की। तो 95 में हमने उसका एक बिल, प्राइवेट बिल लॉन्च किया था और उसके बाद उसको फॉलोअप करते करते 18 साल डॉक्टर दाभोलकर के लीडरशिप में हमने उसको काफ़ी फॉलो किया और दाभोलकर के मर्डर के पास जो भी एक प्रेशर, सोशल प्रेशर तैयार हुआ, उसके बाद उसके वजह से उस समय के सीएम जो कांग्रेस रूलिंग पार्टी के पृथ्वीराज चौहान जी ने इनिशिएट किया कानून और पिछले चार साढ़े चार साल में महाराष्ट्र में अंधविश्वास उन्मूलन के कानून के तहत, जिसे हम जादू टोना विरोधी कानून कहते हैं, तो जिसमें ह्यूमन सेक्रीफाइस के खिलाफ है और बाकी कई मंत्र के उपचार के खिलाफ बातें हैं, विचक्राफ्ट ठहराने के खिलाफ बातें उसमें है, तो उस कानून के तहत करीबन 500 से ज़्यादा एफ I R launch हो चुके हैं आज तक और 10 से ज़्यादा कन्विक्शन आ चुके हैं। उससे लोगों को काफ़ी रिलीफ है। हर दिन हमें 5-10 लोग कांटेक्ट करते हैं कि हमें गाइडेंस चाहिए एफ I R launch करने के लिए।
और वो जो जातीय पंचायत,
हाँ, दूसरा जो कानून, वो तो वो भी एक हमारे देश की जो कास्ट सिस्टम है उससे जो एक्सप्लॉयटेशन होता है इनर कास्ट एंड डिस्क्रिमिनेशन की वजह से, तो इसके खिलाफ लोगों को रिलीफ देने के लिए कोई भी कानून नहीं था हमारे देश में। तो ये महाराष्ट्र में हमने 4 साल पहले जात पंचायत मुठमाती अभियान यानी इरेडिकेशन ऑफ कास्ट पंचायत, जो पैरेलल जुडिशियरी है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन जुडिशियरी को, उसके खिलाफ एक कैंपेन चलाई और उसमें कानून हो, नहीं होने की वजह से उसकी डिमांड की और स्टेट में ये कानून पिछले 3 जुलाई को 2018 को लागू हो चुका है। और उस कानून, ये भी पहला ऐसा कानून है महाराष्ट्र में, देश में, महाराष्ट्र में बना हुआ कि जो कास्ट पंचायत के तरफ से जो भी रूलिंग दी जाती है और उससे लोगों को एक्सप्लॉइट किया जाता है, जिसको हम उत्तर भारत में खाप पंचायत के नाम से जानते हैं, तो उसके खिलाफ बना हुआ है महाराष्ट्र का एक कानून है। और ये दोनों कानून नेशनल लेवल पे गवर्नमेंट की तरफ से पारित होनी चाहिए और देश, हमारे देश के सभी राज्यों में ये सवाल है अंधविश्वास का भी और जात पंचायत के नाम से होने वाले एक्सप्लॉयटेशन का।
आपने अभी ज़िक्र किया था साइंटिफिक टेम्पर के बारे में और मांस और कई सारे और संगठन संगठन जैसे All India People Science Network वो मिल के एक ऐलान किया है कि 20 अगस्त को हर साल एक नेशनल साइंटिफिक टेम्पर डे मनाया जाएगा।
जी। जी हाँ।
तो उसके बारे में क्या तैयारी है और क्या
जी, ये जी बिल्कुल, All India People's Science Network ने जो इनिशिएट किया है और उसका हमने वेलकम किया, स्वागत किया और महाराष्ट्र अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति और All India People's Science Network के तरफ से एक अपील बना है महाराष्ट्र में और देश के सभी राज्यों में लोगों तक ये पहुंचाने की कोशिश कर रही है। रीजनल लैंग्वेज में वो अपील ट्रांस ट्रांसलेट करके परस्यूट किया जा रहा है और उसमें ऐसी कोशिश कर रहे हैं कि साइंटिफिक टेम्पर ये हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है एज अ सिटीजन, तो ये ड्यूटी क्या है, क्या हो सकती है, उसके बारे में हमारी कमिटमेंट क्या चाहिए और हमारी पर्सनल और पब्लिक लाइफ में उसको किस तरीके से हम इनकलकेट करें, किस तरीके से इम्प्लीमेंट करें, इसका अवेयरनेस को लाने की कोशिश हम 20 अगस्त से लेके शुरू करेंगे।
और आप समझते हैं कि आज हिंदुस्तान में जो हालात हैं कई जगह देखने को मिल रहा है, उसमें इस तरह का एक कार्यक्रम की बहुत अहमियत है।
ज़रूरी है जी बिल्कुल बिल्कुल। जिस तरीके का डिस्क्रिमिनेशन है, जिस तरीके का इंटॉलरेंस की सिचुएशन है, जिस तरीके की इनसिक्योरिटी फीलिंग कॉमन पब्लिक में है या फिर कुछ डिस्क्रिम जो भी पिछड़े हुए तबके हैं उनमें है, वीमेंस में है, तो माइनॉरिटीज़ में, तो उनको अपने ज़िंदगी सर्वाइव करने के लिए या सेफली और डेवलपमेंट करने के लिए उनको साइंटिफिक टेम्पर एक्सेप्ट करना, उन्होंने स्वीकारना अपनी, ये ज़रूरी है। उसके सिवा उनका एम्पावरमेंट होगा नहीं। ये हम उनको वहाँ तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। उनके साथ इसके लिए कुछ डायलॉग के अलग अलग लेवल पे प्रोग्राम, अवेयरनेस ट्रेनिंग, कुछ लिटरेचर बनाएंगे। और 20 अगस्त महाराष्ट्र में तो हम ऐसी कोशिश करेंगे 20 अगस्त साइंटिफिक टेम्पर डे से लेके 21 सितंबर 21 सितंबर 1995 में गणेश दूध पीने का चमत्कार हुआ था, दावा किया गया था और उसको भी हमने एक्सपोज किया था कि surface tension and capillary action ये उसके पीछे एक साइंटिफिक रूल है। तो वो हम महाराष्ट्र में ऐसी कोशिश करेंगे कि 20 अगस्त से लेकर 21 सितंबर तक महीने भर की साइंटिफिक टेम्पर अवेयरनेस की कैंपेन चलाए और हर साल ये हमारी कैंपेन चलाने की कोशिश है और बाकी राज्यों में भी हम लाइक माइंडेड ऑर्गेनाइजेशन को ये अपील करने जा रहे हैं।
धन्यवाद डॉक्टर पाटिल। आज इतना ही न्यूज़ क्लिक में, और उम्मीद करते हैं कि आप लोग जब सब देख रहे हैं इस कार्यक्रम को, 20 अगस्त को आप भी इस कार्यक्रम में नेशनल साइंटिफिक टेम्पर डे के कार्यक्रम में शामिल होंगे। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।